मैं misa bharti, जो राज्यसभा की सदस्यता निर्वाचित हुई हूँ, ईश्वर की शपथ लेती हूँ कि मैं विधि के द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगी तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाली हूँ उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगी।
मैं रंजीत रंजन, जो राज्यसभा की सदस्यता निर्वाचित हुई हूँ, ईश्वर की शपथ लेती हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगी तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाली हूँ उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities. मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। Pappu Yadav की पत्नी और कांग्रेस के तेज तरार प्रवक्ता रंजीत रंजन छत्तीसगढ़ से राज्यसभा पहुंच गई है। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ से कांग्रेस ने रंजीत रंजन को प्रत्याशी बनाया था और उन्होंने चुनाव में जीत दर्ज की और आज राज्यसभा में उन्होंने संसद में शपथ ले ली है। आपको बता दें कि रंजीत रंजन को कांग्रेस ने छत्तीसगढ़ से उम्मीदवार बनाकर के राज्यसभा में भेजा और राज्यसभा में आज सांसद के रूप में उन्होंने शपथ ली है। आपको बता दें कि बिहार से भी Lalu Yadav की बेटी misa bharti Rajya Sabha में आज शपथ ले ली है। misa bharti लगातार राज्यसभा पहुंच रही है। उनके साथ आरजेडी से फैयाज अहमद भी राज्यसभा पहुंचे थे। आपको बता दें कि आज सारे जितने नए सांसद राज्यसभा में पहुंचे वो सारे लोग आज शपथ लिए हैं। लेकिन आपको बता दें कि Pappu Yadav की पत्नी जो लोकसभा की सांसद रही हैं, लेकिन बीच में जब 2019 लोकसभा चुनाव हुआ उस वक्त उनकी हार हो गई थी। उसके बाद फिर से 2022 में कांग्रेस ने छत्तीसगढ़ से रंजीत रंजन को पार्लियामेंट में भेजा है। रंजीत रंजन कांग्रेस की तेज तरार प्रवक्ता हैं, उनका एक बड़ा नाम है और उन्होंने पार्टी की बात मीडिया में या लोगों के बीच में प्रखर रूप से रखती हैं। रंजीत रंजन के एक बेहतरीन वक्ता में नाम आता है और रंजीत रंजन फिर से पार्लियामेंट में पहुंच गई हैं। आपको बता दें कि बिहार से पांच सांसद इस बार राज्यसभा में पहुंचे हैं, जिसमें आरजेडी के दो, जेडीयू के एक और बीजेपी के दो सांसद। आपको बता दें कि इन सब में misa bharti हों या फिर बीजेपी के सतीश चंद्र दुबे पुराने राज्यसभा सदस्य रह चुके हैं, लेकिन जेडीयू के जो खीरू महतो हैं वो प-, नए, अ, सदस्य के रूप में सांसद बने हैं। उसके साथ फैयाज अहमद पहली बार राज्यसभा पहुंचे, यहीं फिर शंभू शरण पटेल बीजेपी के जो उम्मीदवार थे राज्यसभा के, उन्होंने भी आज, अ, राज्यसभा में शपथ ली है। आपको बता दें कि बिहार से पांच राज्यसभा के सदस्य जो पहुंचे थे उन्होंने सारे लोग आज सांसद के रूप में शपथ ली है। लेकिन छत्तीसगढ़ से Pappu Yadav की पत्नी कांग्रेस के उम्मीदवार थीं और उन्होंने राज्यसभा पहुंच करके सांसद के रूप में शपथ ली है। आपको बता दें कि Pappu Yadav हों या रंजीत रंजन, ये सारे लोग बिहार में जिस तरीके से काम करते हैं, जो उनकी एक छवि है, जो नाम है, वो जनता के बीच में काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय रही हैं। एक बड़ा नाम रहा है रंजीत रंजन का कांग्रेस में, आज भी उनकी एक अलग पहचान है कांग्रेस में। लेकिन आपको बता दें कि जिस तरीके से रंजीत रंजन वो जो अपनी पार्टी की और अपने बात रखती हैं मीडिया में, लोगों के बीच में उनकी काफ़ी चर्चा होती है और आज उन्होंने राज्यसभा में, संसद में आज सांसद के रूप में शपथ ले ली है। आपको बता दें कि रंजीत रंजन छत्तीसगढ़ से ली है, लेकिन वो बिहार के ही रहने वाली हैं, इसलिए बिहार के लोग काफ़ी ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं उनकी खबर को लेकर के या उनके भाषण को सुनने में। लेकिन रंजीत रंजन के साथ और भी बिहार के कई पाँच सदस्य राज्यसभा पहुंचे हैं। उसमें मीसा भारती का भी नाम बड़ा है, फयाज अहमद, खीरू महतो, सतीश चंद्र दुबे और शंभू शरण पटेल, ये सारे जो नए मेंबर राज्यसभा में इस बार 2022 में जो पहुंचे हैं, उन लोगों का शपथ ग्रहण हुआ। आज उन्होंने शपथ लिया, संसद में गोपनीयता की शपथ ली, ईमानदारी की शपथ ली। लेकिन आपको बता दें कि रंजीत रंजन, मीसा भारती, ये दो बड़े नाम हैं। एक छत्तीसगढ़ से पहुंची हैं, लेकिन उनका बिहार से काफ़ी पुराना और काफ़ी पारिवारिक नाता रहा है, वो बिहार के रहने वाली हैं। और मीसा भारती लालू प्रसाद यादव की बड़ी बेटी, जो आरजेडी में एक बड़ा नाम है, वो लगातार राज्यसभा पहुंच रही हैं। आपको बता दें मीसा भारती और रंजीत रंजन फिर से राज्यसभा और संसद में पहुंच चुकी हैं। मीसा भारती तो लगातार सांसद के रूप में वहां काम कर रही थी, लेकिन बीच में, में रंजीत रंजन जब चुनाव लोकसभा की हार गई, उसके बाद से वो संसद के सदस्य नहीं रही थी, लेकिन अब फिर से राज्यसभा में वो पहुंच गई है। फिर से जनता के मुद्दे और पार्टी के मुद्दों को उन्होंने प्रखर रूप से और बेहतरीन ढंग से पेश करेंगी, रखेंगी। लेकिन आपको बता दें कि रंजीत रंजन का पार्लियामेंट में जाना कांग्रेस को एक बड़ी ताकत देगी, क्योंकि वो पार्टी की बात मजबूती से रखती हैं पार्लियामेंट में। आपको बता दें कि बिहार से इस बार पांच राज्यसभा के सदस्य पहुंचे हैं और रंजीत रंजन बिहार से नहीं छत्तीसगढ़ से उन्हें कांग्रेस ने प्रत्याशी बनाया था और वो जीत दर्ज की और फिर से वो राज्यसभा पहुंच गई हैं। दिल्ली से सौरभ राज, live cities.